हेलो एब्रिवन वेल्गम टू माई चैनल आज में पूने के बावधन में आया हूं और यहां पर एक प्रोजेट लॉंच किया है शापुर जी पालन जी ने यह वन्थावजे नेकर का प्रोजेट है प्रोजेट के लोकेशन पर ही में खड़ा हूं आपको मैं दिखाता हूं यह प्रोजेट के बारे में यह है इसका लोकेशन तो यह है लोकेशन यहीं पर वन्थावजे निकर का प्रोजेट बनाए जा रहा है शापुर जी पालन जी के द्वारा इस प्रोजेट का नाम होगा वाना बावधन जो पूने की बावधन की आसपड गॉल्फ कर्स के यहा प्रोजेट आप लोगों को यहां पे स्कूल, मॉल, कमर्शियल ओफिसेज, हॉस्पिटल सब नियर वाई है इस प्रोजेट का युएसपी यह है कि everything is available inside the township इस township प्रोजेट में 70% open space मिल रहा है शापुर जी पालन जी इस प्रोजेट में आप लोगों को सिर्क घर नहीं द और आने वाले टक समय में नीड होने वाली है यह है face one का model area यह है mlcp कॉर्णर में आपका विजिडर पर्किंग होगा 8 story की mlcp होगा उसके उपर आपका courtyard होगा आप जो बीच में देख रहे है middle में वो होगा आपका club house जो आपको mlc में दिया जा रहा है वो है बच्चों दिली खिलने कली जगा साथ में सिनिक पूल जीम सेसी टीवी कैमरा किड्स पूल इंडूर गेम्स यह है जी प्रस टीटू इस्टोरे टावर टोटल तीम टावर आ रहे है अब देख रहें यह model area अब खुद अंदर जा लगा सकते कि कितना बढ़िया model area दिया है यह आपको सिर्फ model area ही नहीं इसको convert किया जाएगा आपके future home में अब जो भी फ्लेट लोगी चाहे city view हो चाहे mountain view दोनों साइड open view रहेगा मेसा के लिए कोई भी development नहीं आने वाला है वहाँ पर यह है इस township प्रजिट का model area यह है वन्थावसे निकर का जो township आपका बनने वाला है शापर जी पालन जी के दौरा उसका model area ही है अब जहाँ पर greenery and mountain देख रहे हो ऐसे ही रहने वाला है future में और जहाँ पर आप देख रहे हो कि future development फ्यूचर पजिट बनने वाला है शापर जी पालन जी के दौरा तो अब जो model area में देख रहे हो कि future development तो future development आएगा यह face 1 दोस्तों अगर यह मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजेगा लाइक और शेयर किजेगा नेश्ट वीडियो में मैं इसके sample flat को लेकिया होगा thank you for the watching please subscribe और अगर इस प्रिजिट पे आप विजिट करें जाते तो नीचे दिये नमबर पे आप प्लीज कॉंटिक कीजिएगा मुझे thank you जैहिं